वाई shorthand में इस तरह से लिखेंगे, ये थीन में है, पेंसिल को गड़ाएंगे नहीं। डब्लू इस तरह से लिखेंगे, ये भी थीन में है। आर shorthand में दो होते हैं, एक अपवर्ड होगा जो नीचे से ऊपर जाएगा, साइज ना इससे ज़्यादा बड़ा ना इससे ज़्यादा छोटा। एक डाउनवर्ड हो आर होगा जो ऊपर से नीचे आएगा इस तरह से थीन में। एल भी दो होते हैं, एक अपवर्ड एल होंगे जो नीचे से ऊपर जाएगा इस तरह से थीन में। एक एल ऊपर से नीचे आएगा, ये भी थीन में है, यूज़ बाद में बताया जाएगा। एच भी दो हैं, एक नीचे से जाएगा इस तरह से अपवर्ड एच और एक डाउनवर्ड एच होगा जो ऊपर से नीचे आएगा, ये भी थीन में है। स्ट्रोक दो तरह के होते हैं, एक स्ट्रेट स्ट्रोक और एक कर्व। जो बीच से ना मुड़े वो स्ट्रेट स्ट्रोक कहलाता है, और जो बीच से मुड़ जाए, कर्व की तरह हो जाए, वक्र हो जाए, वो वक्र है यानी कर्व है।